आपकी वक्षीट नमर 26 तो पहले आप लोग से लेबल कर लेंगे डीड डाल देंगे क्लास सब्चेक अपना नाम अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे चले पढ़ना शुरू करते हैं देखते हैं आज इसमें क्या पढ़ेंगे आगे यह वही आपके है आश्रम वाली उसको आगे कॉंटिन्यू करते हैं लिखा है प्यारे बच्चो आश्रम का अनुमा मतलब क्या होता है वह मतलब होता है खर्चा ठीक है अब जब आश्रम बनाया जाएगा तो उसमें कुछ खर्चा होगा लोग आएंगे खाएंगे पीएंगे तो क्या खर्चा होगा उसका उन्होंने खुद अनुमान लगाया था उन्होंने एक अंदाजा लगाया था कि पार्ट से लिए इस गद्यां शौन के उद्टर कर जाने क्या थानिर्ट कि यह अंदाजा हो सके कि इस लिए पांछ पांच रौप漏 कर भर दियुक्त का था शौन के आप मेरे नुमान से इन सब पर कुल 5 रौपय खरच आईगा रसुई के लिए आविशक सामान पर 150 रुपे खर्च आएगा स्टेशन दूर होगा तो सामान को या महमानों को लाने के लिए बैल गारी चाहिए मैं खाने का खर्च 10 रुपे मारसिक पती व्यक्ती लगाता हूँ यानि अब क्या कह रहे हैं याप यह कह रहे हैं कि कुल जो खर्च आएगा वो 5 रुपे आएगा रसूई के लिए 150 रुपे खर्च आएगा जबकि स्टेशन दूर है इसे लिए हमें बैल गारी भी चाहिए महमान आएंगे या सामान आएगा उसके लिए है ना और खाने का खर्च में यह मान लेता हूं कि 10 रुपे होगा एक व्यक्ती पर एक महीने में यागर एक व्यक्ती एक महीना रहे के जाता है तो उसका कुल खर्च जो होगा खाने का वो 10 रुपे होगा ठीक है मैं नहीं समझता कि हम यह खर्च पहले वर्ष में निकाल सकेंगे अब यह कहरे है कि जो यह खर्च हो रहा है कि क्योंकि आश्रम में जब कोई आता है तो वो दान भी करता है मुझे नहीं लगता कि यह खर्च हम पहले ही वर्ष में निकाल पाएंगे लगेगा जाधा हमें जिसकी इंकम होगी वो हमारी कम होगी ठीके तो निकाल सकेंगे वर्ष में उसतन पचास लोगों का खर्च छे हजार रुपे आएगा या कि अगर एक वर्ष में पचास लोग रहते हैं आके अलग अलग बी रहे तो 50 वर्ष औसतन का मतलब क्या होते है आवरिज ठीक तो अगर 50 लोग भी रहते तो उनका 6000 रुपे वर्ष का खर्च आएगा पूरा मिला के मुझे मालू हुआ कि प्रमुक लोगों की इच्छा है यानि कि जो में लोग है उनकी इच्छा ये है कि एहम्दाबाद ने ये गया सब खर्च उठाना चाहिए यानि अगर ऐसा होता है तो जो आमदाबाद वाले लोग है उन्हें खर्च भी उठाना चाहिए मेरी मांग तो ये भी है कि एहम्दाबाद मुझे पूरी जमीन और मकान सभी दे दे तो बाकी खर्च मैं कहीं और से या दूसरी तरह से जु एक वर्च का या इस से कुछ कम दिनों का खर्च एहम्दाबाद को उठाना चाहिए यदि एहम्दाबाद एक वर्च के खर्च का बोज उठाने के लिए तयार ना हो तो उपर बताए गए खाने के खर्च का इंतिजा मैं कर सकता हूं चूंके मैंने खर्च का ये अनुमान जल्दी में त्यार किया है इसलिए संबब है कि कुछ मदे मुझसे छूट गई हूँ… Toub कि विपार नियुक्स साथ कार्या हम एक काल कार्या ने हमती जूट highlight इसलिए मेरे अनुमान से भूले भी हो सकती है एक अपनी अनुमान बहुने मेरे अनुमान वहत भूल गयी है मेरे यहानि से जन्मद तो लेए पर लिया चली हम लोग को चू शहांस परते आपका पहला कोशिन दिया गया है यहां मैं का परियोग किसके लिए हुआ है यानि इस पूरे परग्राफ में जो मैं शब्द आया है वो कौन है कौन अपने लिए मैं का इस्तिमाल कर रहे है चलिए आंसर देखते हैं यहां मैं का परियोग महत्मा गांधी जी के लिए किया गया है ठीक है यहां प देखते हैं अब इसकान से लिखेंगे इस्टेशन दूर होगा तो समान या महमानों को लाने के लिए बैल गारी चाहिए ठीक है तो आप लिख सकते हैं असानी से चलिए अगला कुशिन बढ़ते हैं अब आपका नेक्स कुशिन दिया गया है लोगों की इच्छा की अनुसार एहमदाबाद में ये प्रियोग कितने वर्ष तक किया जाए तो कितने वर्ष तक की उन्होंने कहता करने को एक वर्ष के लिए है न चलिए इसकान से देखते हैं तो आप इसकान से यहां से लिखेंगे लोगों की इच्छा की अनुसार एहमदाबाद में ये प्रियोग एक वर्ष तक किया जाए कितने वर्ष तक एक वर्ष तक चलिए अगला कोशिन परते हैं अब आपका अगला कोशिन दिया गया है मेरे अनुमान ने भूल भी हो सकती है लेखक ने ऐसा क्यों कहा तो चलिए इसका अंसर देखते हैं तो देखें आप इसका अंसर यहां से तो आप इतने ही अंसर लिखेंगे तो काफी बड़ा हो जाएगा तो बस आप इतने ही लिख लेंगे ठीक है चलिए अगला कोशन परते हैं अब यहां आपका लास्ट कोशन दिया गया यह आपके एक अक्टिविटी है गतिविटी है आपको कही बार लगता होगा कि आप कई चोटे-मोटे काम जीसे घर की पुताई, दुध दोना, खाट बुलना चाहें तो कर सकते हैं यह नहीं यह आपके सूची एक चाहए। झाहकर भी नहीं सीख पाते क्यों क्यों कि वह अलज बात हो जाती ना एक काम तमॉली नहीं कर सकता ठीक है इस से इसके क्या कारण रहे होगे यानि क्यों नहीं कर पाते तो हम चोटे हैं अभी और दुसरी चीज यह कि हर काम अगर हर कोई करने लगेगा तो फिर जो विचार उस चीज के एक्सपर्ट है उ उसके लाव अगला कुशन लिखता है उसी में उन कामों की सूची बनाईए जिन्हें आप सीखना चाहते हैं या कभी जिन्दीगी में आगे करना चाहते हैं तो चलिए इसके अब देखें यहां वैसे यह आंसर क्योंकि गती भी दिये यह आपको अपने हिसाब से करना है कि ऐसे कौन कौन से काम है जो आप कभी भी चाकर नहीं कर पा रहे हैं और ऐसे कौन से काम है जो आप फ्यूचर में करना चाहते हैं उन्हें आप सीखना चाहते हैं तो देखें आप लिख सकते हैं कि हम टीवी नहीं सही कर सकते हैं और दूसरा रोटी बनाना क्यों क्यों कि आज भी गोल नहीं हों आते हैं इस तरह से यह है कि आप लोग इसे कर सकते हैं आसाने साथ जो जो चीजे आपको पसंद से जो आप फिचर में करना चाहते हैं जैसे शीखना या पिर और बहुत सारे काम ऐसे जो आप लोग बड़े होके करना चाहते हैं तो आप उनका नाम यहां लिखेंगे जो काम आप सीखना चाहते हैं करना चाहते हैं एक्जाम्पल के तरफे कंप्यूटर चलाना सीखना चाहते हैं कि हम computer चलाए या English बहुत अच्छी बोलना सीखना चाहते हैं तो जो काम आप सीखना चाहते हैं उनको लिख सकते हैं तो आज की वीडियो को हम यह करते हैं आज की वीडियो में बसे इतने हैं अगर आपको माई वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक को शियर करें अ